ओए कैसे हो तुम लोग? I hope अच्छे ही होंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाले हैं, क्योंकि आज मैं बताऊंगा कि आप अपने pic, photo, video और ऑडियो और कॉल रिकॉर्डर को कैसे आप hide कर सकते हैं, वो भी बिना एप्लीकेशन के, सिर्फ एक क्लिक में अपने जेब का फ़ोटो या बॉयफ्रेंड का फ़ोटो या किसी तरीका का पर्सनल डाटा हो, आप hide करके रख सकते हैं, छुपा के रख सकते हैं अपने ही मोबाइल में और बिना एप्लीकेशन के। ये सबसे बड़ी बात है। तो दोस्तों बने रहे मेरे साथ और वीडियो को स्किप ना करें। अगर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और एक अच्छा सा लाइक करें और अच्छा सा कमेंट करें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको फाइल मैनेजर ओपन कर लेना होगा और ओपन करने के बाद आगे क्या प्रोसेस करना है मैं सब बताऊंगा, तो बने रहे मेरे साथ। तो दोस्तों आप सिंपली जो है फाइल मैनेजर पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आप सबके सामने इस टाइप का इंटरफेस ओपन होगा। तो सिंपली आपको थ्री डॉट दिख रहा है, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों हम थ्री डॉट पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद क्रिएट फोल्डर का ऑप्शन आएगा, तो सिंपली हम क्रिएट फोल्डर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नाम जो है यहाँ पर अपना हिसाब से रख लीजिएगा, फोल्डर का नाम जो आप रखना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों हम एप्पल फोल्डर का नाम रख लेते हैं। उसके बाद सिंपली हम ओके कर देते हैं। उसके बाद जो फोटो हमको hide करना है, छुपाना है, चाहे वो जीएफ का फ़ोटो हो, चाहे वो गर्लफ्रेंड का फ़ोटो हो, तो सबका आप फोटो यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। कॉपी करने के बाद वहाँ पेस्ट कर देंगे, जिस फोल्डर को मैंने अभी जो बनाया है उसके बाद वहाँ पेस्ट कर देंगे। और पेस्ट करने के बाद आपको कैसे hide करना है बिना एप्लीकेशन का, तो मैं वो बताऊंगा, आप बने रहे मेरे साथ। तो चलिए दोस्तों हम इसको कॉपी कर लिए। कॉपी करने के बाद आप एसडी कार्ड में रखना चाहते हैं या इंटरनल स्टोरेज में रखना चाहते हैं, जहाँ रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। तो सिंपली चलिए हम इंटरनल स्टोरेज में रख लेते हैं। उसके बाद ओपन एप्पल वाला जो फाइल है हम उसको फोल्डर जो है हम उसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ जो मुझे कॉपी करना था, हम पेस्ट करना था, हम पेस्ट कर दिए हैं। उसके बाद सिंपली हमको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद सिंपली हमको वही फोल्डर पर फिर से जाना है, यानी एप्पल जो फोल्डर मैंने बनाया था वहीं पर जाना है, वहाँ पर होल्ड करना है, यानी प्रेस करना है कुछ देर तक। उसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो सिंपली आपको मोर पे क्लिक कर देना है। मोर पे क्लिक करने के बाद सिंपली रीनेम में जाना है और रीनेम में जाके आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आगे आपको डॉट लगा देना है। तो चलिए हम डॉट लगा देते हैं। डॉट जैसे लगाएंगे तो आप देखेंगे कि मेरा फोल्डर गायब हो चुका है, यानी डॉट लगाने के बाद ओके करेंगे तो आप देखिए the file will be hidden, यानी आपको फाइल जो है hide हो जाएगा, छुप जाएगा, जहाँ कहीं छुप जाएगा जाके, वो भी मैं बताऊंगा कैसे देखना है। तो देखिए ओके करने के बाद यहाँ पर एप्पल जो फाइल था वो गायब हो चुका है। तो सिंपली हमको देखना है कि ये फाइल कहाँ गया है, फिर से देखना है। तो सिंपली हमको क्या करना है कि दोस्तों बैक आ जाना है और बैक आने के बाद ऊपर में थ्री लाइन जो आपको दिखेगा सिंपली आपको उस लाइन पर क्लिक कर देना और क्लिक करने के बाद आगे हम बताऊंगा क्या करना है। तो चलिए दोस्तों थ्री लाइन पर क्लिक करें, उसके बाद हिडन फाइल जो लिखा हुआ है सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे आप सबके सामने इस टाइप का इंटरफेस ओपन होगा। दोस्तों देखिए ये एप्पल जो फाइल था यहाँ आ चुका है और सिंपली हम इस फोल्डर को खोल लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पर जो मैंने फ़ोटो यहाँ पर को पेस्ट किया था कॉपी करके, तो ये फ़ोटो ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है और ये फाइल मेरा जो है hide भी हो गया है, कोई देख भी नहीं पाएगा। तो चलिए दोस्तों हम बैक आ जाते हैं, उसके बाद आपको फाइल मैनेजर में दिखा देते हैं कि वो फिर से आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए एप्पल फाइल आ चुका है, लेकिन ये मैंने यहाँ से फ़ोटो जो है दूसरी जगह कॉपी कर दिया, इसलिए यहाँ से ख़त्म हो गया। तो दोस्तों आप भी इस तरीक़ा से अपना फ़ोटो आप अपना फ़ोटो को hide कर सकते हैं, छुपा सकते हैं। तो दोस्तों मेरे तरफ से आज के लिए इतना ही। मेरे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद, thank you, शुक्रिया।